नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं abhiniia auto vlogs। आज मैं आप लोगों के साथ एक accident शेयर कर रहा हूं जो कि है Ford EcoSport का। हाईवे के ऊपर ये accident होता है और इस accident के थ्रू मैं आप लोगों को एक लेसन ज़रूर देना चाहूँगा। ये जो accident होता है ओवर स्पीडिंग और OVERTAKE करने के चक्कर में हो जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल होता है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं वाइट कलर के अंदर Ford EcoSport है और एक truck यहाँ पर खड़ा हुआ है। इसकी टक्कर truck से हुई है। होता क्या है, Ford EcoSport काफ़ी ज़्यादा ओवर स्पीडिंग में आती है और ओवर स्पीडिंग में ही OVERTAKE करती है इस truck को। OVERTAKE करते हुए जो इसका लेफ़्ट पार्ट होता है वो सीधा truck के साथ लगता है और आगे जाकर कार रोल ओवर होकर डिवाइडर से टकरा जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि truck को भी कितने ज़्यादा डैमेज हुआ है और कार के जो डैमेजेस हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। At the time of accident दो लोग इसके अंदर बैठे हुए थे, बट दोनों को ही सिर्फ माइनर स्क्रैचेस आते हैं, कोई भी मेजर इंजरीज या फिर कैजुअलिटीज़ इस accident के अंदर नहीं होती है। अगर हम कार को देखें तो कार काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुकी है। इसका जो फ्रंट एंड है वो पूरा टूट चुका है, इवन जो व्हील्स हैं वो भी ब्रेक हो चुके हैं। आप इंजन कंपार्टमेंट देख सकते हैं कि उसको कितना ज़्यादा यहाँ पर डैमेज होता है। इतने ब्रूटल डैमेज होने के बाद भी जो ऑक्यूपेंट्स थे वो सेफ बच जाते हैं। So hats off to Ford EcoSport build quality, जिसके काफ़ी सारे इंसिडेंट्स हमारे सामने एक्चुअली आ चुके हैं और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी प्रूव हो चुकी है। सो गाइस, इस accident को देखने के बाद मैं आप लोगों को एक ही लेसन देना चाहता हूँ कि अगर आप कभी भी OVERTAKE कर रहे हैं तो आप लोगों के पास इनफ स्पेस होना चाहिए OVERTAKE करने के बाद अपनी लेन में जाने के लिए, क्योंकि अगर इनफ स्पेस ना हो तो कुछ इस तरीके के एक्सीडेंट्स होने के चांसेस रहते हैं। सो गाइस, ये था मेरी तरफ से एक accident की video of Ford EcoSport. Video पसंद आए तो LIKE करें, SHARE करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, be safe and bye bye.